I know आप सब लोग माइक्रो निच ब्लॉगिंग के कितने फ़ैन हैं। आज अगेन आप लोगों के लिए मैं फिर से निचेस लेके आया हूँ बिकॉज मुझे पता है कि आप लोग मुझे निचेस के लिए कितना मैसेज करते हो। Whatsapp Group जो आप लोगों को मैंने दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, आप लोग वहाँ पे अगर ज्वाइन कर लेते हो तो आपको रोज़ निचेस मिल सकती हैं। आप में से जो लोग वहाँ पे जाना चाहते हैं आप चले जाएं, अदरवाइज इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों के लिए अगेन दस माइक्रो निचेस लेके आया हूँ किचन की कैटेगरी में। तो जो लोग किचन से इंटरेस्टेड हैं, किचन से रिलेटेड, वो भी देखें इस वीडियो को, और जो लोग ये देखना चाहते हैं कि कैसे एक ब्रॉड कैटेगरी से मैंने आ, सब कैटेगरीज की बेस पे उसमें से माइक्रो निचेस निकाली हैं। तो अभी स्क्रीन पे आपको एक साइट नजर आ रही है। इस वेबसाइट का जो टॉपिक है वो है kitchen appliances answer dot com. ये बेसिकली इस साइट के नाम से ही आपको पता चल रहा है कि ये किचन की अप्लायंसेस के ऊपर है। जो भी प्रोडक्ट्स हैं एफिलिएट के हवाले से अगर बात करें तो ये साइट उसको भी कवर कर रही है, और डेफिनेटली साइट की जो ट्रैफिक है वो सेवन पॉइंट नाइन के है, ठीक है, एट के ट्रैफिक है। बट मजे की बात क्या है कि साइट की जो डीआर है वो सिर्फ एट है। आप लोग अगर मेरे चैनल के ही फॉलोअर हो, अगर वाकई ही में मेरे चैनल के फॉलोअर हो, आपको पता होगा इसका क्या मतलब है, ठीक है, मुझे बार बार नहीं बताना पड़ेगा। अब इस साइट के ऊपर आपको बेसिकली अगर तो किचन से रिलेटेड प्रोडक्ट्स को रिव्यू करना है तो वो निच मिलेगी। इसके अलावा अगर आपको for example informative articles write करने हैं पर्टिकुलरली अप्लायंसेस के बारे में, किचन अप्लायंसेस के बारे में, तो ये वो साइट है, इसमें वो निच टारगेट की हुई है। तो आपको रेप्लिकेट कैसे करना है वो भी अगेन आप अगर मेरे ही चैनल के फॉलोअर हो आपको पता होगा एग्जैक्टली, क्योंकि मैं हर वीडियो के अंदर ये चीजें रिपीट करता हूं। अब जो सेकंड निच है ये थोड़ी सी टारगेटेड है, ये सिर्फ पिज्जा के बारे में। अभी आपको स्क्रीन पे नजर आ रहा होगा इस साइट की जो ट्रैफिक है वो तकरीबन अठारह हजार के करीब है, सत्रह इसका डोमेन रेटिंग है जो कि बहुत ज्यादा तो नहीं है, और आरडीज एक सौ छब्बीस है, बहुत ही कम आरडीज हैं। सिंपल सा मतलब ये तो हो गया इसका कि हाँ आप इसको रेप्लिकेट कर सकते हो। अब ये है क्या चीज, ये निच क्या है? बेसिकली इसके अंदर इसको डिस्कस किया जा रहा है कि भाई पिज्जा के बारे में जो भी क्वेश्चंस हैं लोगों के, जो कंसर्न्स होते हैं वो इस वेबसाइट में डिस्कस किए गए हैं। एंड देन पिज्जा बनाने से रिलेटेड अगर कोई रेसिपीज हैं, उन रेसिपीज के लिए अगेन कोई गैजेट्स की जरूरत पड़ती है तो वहां पे आप इसको एफिलिएट में भी टारगेट कर सकते हो। तो भाई एफिलिएट और एड्स दोनों ही साथ साथ चलेंगे। हाँ, इस चीज का ख्याल आपको रखना है कि भाई सेफ्टी कैसे इंश्योर करनी है, जो कि मैं पहले भी बता चुका हूं अपनी वीडियोस के अंदर कि गूगल की अपडेट से सेफ रहने के लिए आपको क्या करना पड़ता है। तो यहाँ पे अगर आप देखो इसकी एक पिज्जा ब्लॉग की कैटेगरी है एंड देन यहाँ पे कुकिंग टिप्स हैं। डेफिनेटली ये पूरी की पूरी साइट पिज्जा के ऊपर फोकस्ड है, तो आपको इंटरेस्ट हो इस निच के अंदर तो मेरे ख्याल में इससे अच्छे और कोई निच आपके लिए हो नहीं सकती। तीसरी जो साइट है उसका नाम है डाइट मेन्यूज डॉट कॉम। अब डोमेन के जो डोमेन का जो नाम है उससे आपको पता चल रहा होगा कि यार ये डाइट से रिलेटेड है। दैट मींस ये जो फिटनेस फ्रीक्स हैं, जो लोग बड़ा सोच समझ के खाने वाले हैं, ये सिर्फ उन लोगों के लिए पर्टिकुलर साइट है। अब इसके अगर स्टैट्स देखो आप तो फोर्टीन डी आर है, तो फोर्टीन डी आर का सिंपल सा मतलब क्या हो गया, ठीक है भाई ये रेप्लिकेट हो सकती है, इसके कीवर्ड्स हैं कुछ ऐसे जिनके ऊपर आप काम कर सकते हो। तो मेरा मकसद ये नहीं होता कि आपको निच दिखानी है, मेरा मकसद ये होता है कि पूरी की पूरी साइट आपको दूं ताकि ना सिर्फ निच मिले आपको, आपको कीवर्ड्स भी मिल जाए साथ में। इस साइट को आप Semrush के थ्रू कॉपी कर सकते हो, जिनको Semrush का नहीं पता डिस्क्रिप्शन में एक लिंक होगा, उसको यूज करके आप परचेज करो। डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा आपको, उसको यूज करके ट्रायल साइन अप कर लो, कुछ दिन का आपको ट्रायल मिलेगा फ्री ऑफ कॉस्ट, उस टूल को यूज करो और इस साइट को उसमें प्लग करके इसके सारे कीवर्ड्स आप निकाल सकते हो। इसके अलावा अगर आपको फर्दर फोर्टी से फिफ्टी निचेस प्राइवेटली चाहिए देन आपको स्पेशली इस लिंक को क्लिक करके, जो Semrush का लिंक होगा डिस्क्रिप्शन में, इसको ओपन करके आपको Semrush का ट्रायल बाय करना है, जो फ्री ऑफ कॉस्ट है। अगर आप उसका स्क्रीनशॉट मुझे सेंड करते हो कि आपने वाकई में बाय किया है, मैं आपको 50 निचेज ऐसी दूंगा जो अभी तक किसी और के साथ शेयर नहीं की है मैंने, सिर्फ आप लोगों के लिए होंगी जो स्पेसिफिकली ट्रायल को परचेज करते हैं। अब इस निच की अगर बात करते हैं तो यहाँ पे आप इसके मेन्यू को देख सकते हो कि क्योंकि यहाँ पे बात हो रही है डाइट की, तो डाइट के अंदर ये सारी चीजें आ जाती हैं कि भाई फॉर एग्जाम्पल ये कैटेगरीज देखो, वीगन है, वेजिटेरियन है, कीटो डाइट है, लो कार्ब्स, तो ये वो सारी चीजें हैं जो एक डाइट वाला जो बंदा है वो इनके पीछे पड़ा होता है। तो डेफिनेटली एक ऐसी साइट जो अम्ब्रेला के अंडर आती है बट बड़ी पर्टिकुलरली फोकस्ड है अराउंड द टॉपिक डाइट। जो लोग इस तरह के टॉपिक में इंटरेस्टेड होंगे वो इस तरह की साइट बना सकते हैं। अगली जो निच है वो सोच के, वो देख के आप एक दफा हैरान रह जाओगे, बिकॉज इस तरह की निच मैंने खुद कभी इमेजिन नहीं की थी कि भाई कोई ऐसी भी निच हो सकती है। और वो निच क्या है, वो सिर्फ आपके पीने से रिलेटेड है। टोटल पूरी की पूरी जो निच है वो सिर्फ इस चीज के ऊपर है, पीना कैसे है। Let me show you. यहाँ पे आपको साइट शो हो रही है जिसका नाम है अपथर्स्ट डॉट कॉम। इसका थर्टीन डी आर है, आप समझ गए। सिक्सटी फोर थाउजेंड ट्रैफिक है इस साइट। आसानी से अंदाजा लगाओ इस चीज का कि अगर इस साइट के ऊपर आपने मीडिया वाइन अप्रूव किया हो जो कि फिफ्टी थाउजेंड ट्रैफिक पे आपका हो जाता है। अब अगर सिक्सटी फोर थाउजेंड ट्रैफिक है और हर हजार के ऊपर आपको थर्टी डॉलर्स बनते हैं तो उसको सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर दो। सिंपल मैथ है, अठारह सौ डॉलर तो गया, तो अठारह सौ उन्नीस सौ डॉलर ये साइट पर मंथ का जस्ट एड्स से कमा रही है। तकरीबन हाफ इसका एफिलिएट से अर्न हो रहा होगा। तो ये साइट कम से कम तीन हजार डॉलर पर मंथ अर्न कर रही है। अब ये है क्या चीज है, थोड़ा सा कीवर्ड्स को देखें जरा। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, can you use rapid rise yeast to make wine, तो वाइन की बात हो रही है। देन यहाँ पे अल्कोहल की बात हो रही है। देन यहाँ पे यहाँ पे आपको क्या नजर आ रहा है, as an Amazon associate earn from qualifying purchase. कितनी आसानी से आपको पता चल गया कि भाई ये एक निच साइट है जो आप ही की तरह किसी ने बनाई है, लेकिन वो बंदा थोड़ा सा सियाना है। उसने सिर्फ किचन अप्लायंसेस के ऊपर साइट नहीं बना दी, उसने बड़ा माइक्रो निच टॉपिक सेलेक्ट किया कि हाँ भाई लोग लोगों की पीने से रिलेटेड जो भी हैबिट्स हैं, जो भी चीजें हैं, उनके ऊपर एक पूरी की पूरी साइट बना दी जिसके ऊपर सिक्सटी फोर थाउजेंड ट्रैफिक है। जस्ट इमेजिन दिस. अपॉर्चुनिटीज बहुत ज्यादा है आप लोगों के लिए, अभी आगे बहुत कुछ पड़ा हुआ है। Let me show you another one. इस साइट का नाम है फिट हाउस कैफे। इसका डीआर है सेवन, इसकी जो आरडीज हैं वो वन फोर्टी सेवन है और थर्टी सिक्स थाउजेंड ट्रैफिक है। डोमेन के नाम से ही पता चल रहा है कि भाई ये कैफे से रिलेटेड है। कैफे से रिलेटेड है तो इसमें कॉफी की बात होगी, इसमें चाय की बात होगी, इसमें डेजर्ट्स की बात होगी, इस तरह की चीजें जो कैफे में आपको मिलती हैं। अब अगर थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करते हो आप, इस साइट बेसिकली ये नीच साइट है, क्यों, इसके होम पेज से पता चल रहा है। ये किसी एसईओ वाले बंदे ने डोमेन पकड़ के इसको सेटअप करके होम पेज के ऊपर जितने पेजेस थे सबको सेटअप कर दिया है। यहाँ पे देखो फॉर ब्रू कॉफी मेकर, क्योंकि डोमेन का नाम ही कॉफी से रिलेटेड है तो भाई सिंपल सी चीज है, इसके ऊपर कॉफी की ही बात होगी। तो अब किचन के अंडर सिर्फ और सिर्फ कॉफी स्पेसिफिक एक साइट हो गई। अब ये भी एक निच बन गई है। अब और देखो अगली जो मैं निच आपको दिखाने लगा हूं, इसके बारे में मैंने सोचा भी नहीं था कि ये निच हो सकती है, बट आप बिलीव करो दिस इज अ निच जो कि एक्चुअल में एग्जिस्ट करती है। Let me show you the URL. इस साइट का नाम है मिल्क पिक डॉट कॉम। अब यहां से आपको मेन्यू से अंदाजा हो जाएगा कि भाई ये साइट जो है ये सिर्फ और सिर्फ एक टॉपिक पे बात कर रही है मिल्क के ऊपर। Non dairy milk, compare milk, milk database, milk brands. अगर पीने की बात करो तो पीने में भी आगे एक कैटेगरी चली गई है मिल्क की। तो अब आप अंदाजा लगाओ कि अगर पीने की बात करो तो पीने में हम कॉफी पीते हैं, हम वाइन पीते हैं, लोग पीते हैं, ठीक है, लोग अल्कोहल पीते हैं, मिल्क पीते हैं, देन लोग पानी पीते हैं, देन और पता नहीं बहुत सारी चीजें हैं जो लोग कंज्यूम करते हैं बट आपको नहीं पता। अगर सिर्फ आप पीने को ही ले लो तो उसके अंदर को दस बीस निचेस बन सकती हैं। इज इट ये पॉसिबल है? आपके सामने है भाई। अगर थोड़ा सा नीचे आओ, सबसे पहले मैं स्टैट्स दिखा देता हूं आपको। डी आर नाइन है, थ्री हंड्रेड एट नाइन आरडीज है, कुछ भी नहीं है, एंड ट्वेंटी टू थाउजेंड ट्रैफिक है। इजोइक लगाओ, एक हजार ट्रैफिक के ऊपर आपको पंद्रह डॉलर मिले तो भाई ये बीस से मल्टीप्लाई कर दो, फिफ्टीन हंड्रेड डॉलर। यहां से चलते हैं आगे, ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करते हैं अगर आप फिफ्टीन को, ये कैलकुलेट कर लेना यार अभी, let me show you some other stuff. तो यहाँ पे अब कीवर्ड्स देखें, does oat milk spike blood sugar, milk की बात हो रही है, कीवर्ड्स देखें आप। Can you drink oat milk for Passover, does oat milk have vitamin D. Her keyword milk से रिलेटेड है, पूरी की पूरी जो निच है वो मिल्क के ऊपर बन गई ना। अब यहां से आपको अंदाजा हुआ कि भाई niche site business is real. इसी तरह आप नीचे चलते जाओ तो आपको बहुत सारे और कीवर्ड्स मिल जाएंगे जो कि पूरी की पूरी निच है ना, इसमें एफिलिएट भी है क्योंकि यहाँ पे आप प्रोडक्ट देख लो, ये है neuter milk maker review, products भी आ जाएंगे, तो एड्स प्लस एफिलिएट आप दोनों कवर कर सकते हो इसके अंदर। अगली निच पे चलते हैं। डोमेन नेम को पढ़ के तो शायद आपको लगेगा कि यार ये कोई जनरल साइट है, बट बिलीव मी ये साइट भी पर्टिकुलरली फिटनेस से रिलेटेड है। आप अगर इसमें देखो इसके आर्टिकल्स को, I lost fifty pounds with the Mayo Clinic diet, weight loss particular site है ये। और इसके स्टैट्स अगर आप देख लो तो ये फिफ्टीन डी आर है, वन पॉइंट टू के आरडीज हैं और सिक्सटीन के ट्रैफिक है। ट्रैफिक बहुत को खास नहीं है, आपको जस्ट मैंने ये दिखाना था। अगर किचन की कोई एक कैटेगरी हो तो उसके अंदर सिर्फ ये नहीं होता कि खा लिया पी लिया दैट्स ऑल, मल्टीपल चीजें हैं, बहुत सारी ऑप्शंस हैं जिनके बारे में अगर आप सोच नहीं रहे तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो एग्जिस्ट नहीं करते, बहुत कुछ एग्जिस्ट करता है। और ये तो अभी कुछ भी नहीं है, मैंने आप लोगों के लिए और बहुत कुछ निकाल के रखा हुआ है इस चैनल के लिए, तो अगर हो सके तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलते हैं अगली निच के ऊपर। कुछ निचेस पहले अभी मैंने बताया आपको पर्टिकुलर साइट थी जो बनी हुई थी डाइट वालों के लिए, उन डाइट वालों के लिए भी पर्टिकुलर एक टॉपिक के ऊपर साइट बनी हुई है जो कि कीटो के ऊपर है। तो कीटो बहुत पॉपुलर चीज है, लोग जानते हैं इसको। अब पर्टिकुलर उसके ऊपर एक साइट बनी हुई है, आप अंदाजा लगाओ, आप जरूरी नहीं है कि आप एक साइट बनाओ किचन से रिलेटेड और उसमें किचन की एक्सेसरीज डालना शुरू कर दो, भाई नैरो डाउन करो उस चीज को। यहाँ पे देखो सोलह डी आर है, ट्वेंटी टू, टू पॉइंट टू के आरडीज हैं, ट्वेल्व थाउजेंड ट्रैफिक है इसकी। अगर आप देखो तो ये साइट जो है कीटो से रिलेटेड है। कीटो के बारे में आप क्या कर सकते हो, आप प्रोडक्ट सेल करते हो, डिजिटल डिजिटल प्रोडक्ट्स बिकती हैं इसके अंदर, देन आप एड्स के थ्रू अर्न करोगे, देन आप एफिलिएट्स के थ्रू अर्न करोगे, एंड देन आप अपनी प्रोडक्ट्स के थ्रू अर्न करोगे, अपनी डिजिटल प्रोडक्ट सेल करके। तो इसके अंदर भी अच्छा खासा पोटेंशियल मौजूद है, अगर आप करना चाहो तो आप कर सकते हो। अगली जो निच है वो है साइकिलिंग इंस्पायर। हमने बात स्टार्ट की किचन से, हम आहिस्ता आहिस्ता फिटनेस की तरफ आ गए। तो बिकॉज जो फिटनेस वाले उनको अपनी डाइट का ख्याल रखना पड़ता है, खाने पीने का ख्याल रखना पड़ता है, तो इसी तरह थोड़ा सा साइकिलिंग थोड़ा सा रिलेटेड है, हंड्रेड परसेंट तो नहीं कह सकते लेकिन फोर्टी परसेंट रेलेवेंट है किचन से आप कह सकते हो। बिकॉज मैंने जैसे पहले आपको एक्सप्लेन किया, अगर डाइट करनी है तो एक्सरसाइज करनी पड़ती है, एक्सरसाइज के साथ डाइट चलती है, तो दोनों हैंड इन हैंड चलते हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हो अगर कि एक्सरसाइज बाइक गाइड, ठीक है, तो एक्सरसाइज की अगर बात करें तो ये सारी ऑप्शंस दी हुई हैं। यहाँ पे आप देख लो बाइक से रिलेटेड गाइड्स दी हुई हैं, बाइक्स जिन्होंने बाय करनी है, परचेज करनी है, एफिलिएट प्लस एड्स दोनों है। सोलह डी आर है और सिक्स हंड्रेड आर डीज हैं एंड इलेवन के ट्रैफिक है। बहुत ईजी है रेप्लिकेट करना है इसको, आप इजीली जाके सारे आर्टिकल्स देख लो, इस चीज को पढ़ो। Is supported by its audience as an Amazon associate we earn from qualifying purchases. तो भाई ये भी एक निच साइट। तो जितनी साइट्स मैंने आपको दिखाई है सारी की सारी निच साइट्स हैं और आप लोगों की ही तरह लोग बना के बैठे हुए हैं। बट द थिंग इज कि आप लोगों को अभी इन चीजों का आइडिया नहीं है, आप लोग अवेयर नहीं है इन चीजों से, लेकिन जिन लोगों को पता है वो कैश आउट कर रहे हैं इस चीज को। तो भाई आप टेबल पे पैसे छोड़ रहे हो सिंपल अल्फाज में। अब जो मैं नीचे आपको दिखाने लगा हूं, शायद इसके बारे में आपने कभी सोचा भी ना हो, सुना बहुत होगा। Let me show you. इस साइट का नाम है गराज जिम प्रो डॉट कॉम। ये इस टॉपिक के अराउंड बनी हुई है कि भाई जो लोग जिम करना चाहते हैं गराज के अंदर, अपने गराज के अंदर, तो ऐसे लोग जो जिम नहीं जाना चाहते या जो बाहर जाके वर्कआउट नहीं करना चाहते, वो अपने घर में रह के वर्कआउट करना चाहते हैं, उनके लिए क्या टिप्स हैं, उनके लिए क्या क्या चीजें हो सकती हैं, वो इस साइट के अंदर बताया गया है। यहाँ पे हमें इसका कैप्चा ब्रेक करना है, उसके बाद इस साइट का जो पूरी कैटेगरीज है वो आपके सामने आ जाएंगी, आपको अंदाजा हो जाएगा कि भाई लोग किस किस तरह की साइट्स बना के बैठे हुए हैं। होम जिम की बात हो रही है, फिटनेस की बात हो रही है, इक्विपमेंट्स की बात हो रही है। This is real right now. मेरे पास, मेरे सामने मेरा वर्कआउट का इक्विपमेंट्स पड़े हुए हैं, ठीक है, मैंने अपने पास रखे हुए हैं ताकि मैं मुझे बाहर जाके ना करना पड़े। तो लोग करते हैं, trust me these are the niches जिनके अंदर आपको काम करना और आप लोग कर नहीं रहे। तो होपफुली आपने बहुत कुछ लर्न किया होगा। अगर वीडियो पसंद आई है तो यार अप्रिशिएट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। इसी तरह का मजीद कंटेंट देखना है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और अगर आपको भी Whatsapp Group में ऐड होना है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, वहां से ऐड होके डेली बेस पे अगर आप निचेज एक्सेस करना चाहते हो तो निचेज को एक्सेस कर सकते हो। अगर आपको कुछ निचेज प्राइवेटली चाहिए जो लिमिटेड लोगों के लिए हों, देन आपको उसके लिए एक प्रोसीजर फॉलो करना होगा। डिस्क्रिप्शन में SEMrush का आपको लिंक मिलेगा, उसके थ्रू आपने अपना ट्रायल बाय करना है जो कि फ्री है। ट्रायल जस्ट साइन अप करना है एंड आफ्टर दैट आपने उसका स्क्रीनशॉट मुझे ईमेल पे सेंड कर देना है जो डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, and then I will send you niche list. आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।